नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
महाराष्ट्र में मराठा आरक्षण आंदोलन की आग गुरुवार को तब जाकर कम हुई जब इस आंदोलन के लीडर मनोज जरांगे ने अपना अनशन तोड़ा। हालांकि जरांगे ने चेतावनी दी है कि यह सिर्फ दो महीने की छूट है। अगर तय समय में महाराष्ट्र सरकार इस बारे में सटीक निर्णय नहीं ले पाती है और मराठों को आरक्षण नहीं मिलता है तो आगे और बड़ा आंदोलन होगा। मनोज जरांगे ने यह भी जोड़ा कि अगर सरकार ने उनकी बात नहीं मानी तो अगले आंदोलन में वह मुंबई का गला घोट देंगे। लोगों तक सब्जियां नहीं पहुंचेगी और रोजमर्रा की चीजों के लिए तरसना पड़ जाएगा। बता दें कि गुरुवार को अनशन खत्म करते हुए जरांगे ने सरकार से दो महीने के भीतर मुद्दा सुलझाने को कहा है। उन्होंने कहा कि जब तक आरक्षण की मांगे नहीं मानी जाती तो उनका क्रमिक अनशन जारी रहेगा। जरांगे ने कहा, मैं सरकार से यह भी अपील करता हूं कि मराठों को आरक्षण आवंटित होने तक भर्ती न करें। हम आपको आखिरी अल्टीमेटम दे रहे हैं।